कपूर के आजमाए हुए टोटके दिलाएंगे हर क्षेत्र में सफलता। नमस्कार मित्रों, स्वागत है Siddhtotke चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से। इस वीडियो में आप ऐसे छोटे-छोटे से उपाय जानेंगे कपूर के, जो आपको आपकी लव लाइफ से लेकर अपनी प्रोफेशनल लाइफ तक, अपनी घरेलू लाइफ में भी हर तरह हर जगह सफलता दिलाएंगे। कोई भी बिगड़ी हुई बात को आसानी से बना पाने की क्षमता रखते हैं कपूर। कपूर को तंत्र में हमने पहले भी वीडियो में बताया है कि आकर्षण की एक अच्छी डिवाइस के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। ये शुद्धता का प्रतीक है, ये भगवान को बहुत प्रिय है, सभी देवी देवताओं को प्रिय है। कपूर माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय है। तो आज हम आपको कपूर का प्रयोग बता रहे हैं। कपूर का प्रयोग करेंगे तो घर में कैसे सुख शांति, धन धान्य, कैसे तरक्की, कैसे निरोगी काया हो जाएगी, वो सारी बातें हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो वीडियो पूरा देखिएगा और कोई भी सवाल या सुझाव है तो हमसे संपर्क करने के लिए Siddhtotke चैनल को आप फॉलो कर लीजिए। Whatsapp पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। Call me four app download कर लीजिए, Siddhtotke चैनल सर्च करेंगे, आपकी मुझसे सीधे बात हो जाएगी। जो भी आपकी समस्या आप वहाँ पे हमसे डिस्कस कर सकते हैं और उसका समाधान भी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए अब जानते हैं आज इन उपायों के बारे में जिन्हें करना हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहने वाला है। तो आपको यदि आपका बच्चा पढ़ाई लिखाई में सुस्त है, पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगता, उसका पढ़ा हुआ उसे याद नहीं रहता, नंबर कम आते हैं, कितनी भी पढ़ाई कर ले नंबर कम आते हैं, जिस समय एग्ज़ाम होता है उसी समय में उसकी तबीयत ख़राब हो जाती है या दूसरी कोई परेशानी आ जाती है, रिश्तेदार आ जाते हैं, तो ऐसी अगर दिक्कतें हो रही हैं कि उसकी पढ़ाई लिखाई में बाधा पहुंच रही है बार बार, कुंडली भी चेक करवाइए, क्योंकि राहु हो सकता है, हो सकता है दूसरे ऐसे ग्रह जो शत्रु या फिर नीच राशि में हो उनका भी प्रभाव हो सकता है, पाप ग्रह हो सकता है, तो वो भी दिखाना आवश्यक है। इसके अलावा कौन सी दिशा में बैठ के पढ़ाई करता है, दिशा भी बहुत आवश्यक है। तो जितने भी उपाय बताऊंगा इसमें दिशा भी आवश्यक है, सही होनी चाहिए, आपके घर का वास्तु सही हो तभी तो उपाय सही ढंग से काम करेंगे। उपाय जो बताऊंगा वो काम ज़रूर करेगा, लेकिन उसकी जो असर की तीव्रता है वो किसी पे कम किसी पे ज़्यादा आएगी। उसका कारण यही रहेगा कि कौन कहाँ पे रह रहा है, कौन कितना अपना लाइफ को बैलेंस किया हुआ है, किसका घर कितना ठीक है, कितना शुद्ध है और उस घर की कौन सी दिशा में वो रह रहा है। ये बहुत सारी बातें लागू होती हैं। तो आज तक भी जितने उपाय बताए हैं, ये बात वहाँ भी सच है, ये बात यहाँ भी सच है। इसलिए कुंडली भी ज़रूर दिखाएं, अपने घर के बारे में भी आप पूछ सकते हैं, वास्तु से जुड़ी हुई जो समस्या रहती है वो भी दूर की जा सकती है, आप अपने घर के बारे में बताएंगे तो। अब आइए बात करते हैं कि उपाय क्या है फिर इसका। अगर बच्चा इस तरह का है तो उपाय क्या है। उपाय है, आप एक छोटा सा कपूर का टुकड़ा ले लीजिए, भीमसेनी कपूर का टुकड़ा, उस बच्चे के हाथ से पकड़ा के उसे उसकी जो कॉपी किताब रखने की जगह है, पढ़ने की जो अलमारी हो जिसमें वो अपनी कॉपी किताबें रखता हो, तो उसमें उसे रखवा दीजिए माँ सरस्वती का नाम लेकर कि हे माँ आप आइए, हम आपका आह्वान करते हैं या हम आपको पुकारते हैं या हमें आपकी कृपा की आवश्यकता है, आप हम पर कृपा करें, ऐसा बोलिए और आप इसे वहाँ पे रख दीजिए। बच्चे ने रख दिया। अब जब भी बच्चा बैठेगा पढ़ने के लिए उसका मन लगना शुरू हो जाएगा। जब भी वो कुछ याद करेगा दिमाग में वो बात बैठना शुरू हो जाएगी, यानी कि हर तरीके से वो सही होने लग जाएगा अपनी पढ़ाई में, उसके मार्क्स अच्छे आने लग जाएंगे, वो पढ़ाई में अव्वल होने लग जाएगा। आप देखिएगा करके। और इसमें कुछ खर्च नहीं है, बहुत ही आसान है। आपने एक दिन कपूर रख दिया, जब कपूर वहाँ वो धीरे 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 वाष्पित हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, फिर आप दूसरा कपूर रखवा दीजिए। ये करना है, यही आगे भी उपायों में यही करना है कि जब जब कपूर ख़त्म हो तो आपको दूसरा कपूर वहाँ रखवा देना है, बस इतना ही काम है। अब मान लेते हैं आपकी लव लाइफ में प्रॉब्लम है तो क्या करना है। लव लाइफ में प्रॉब्लम है तो आपका जो साथी है, साथी से जुड़ा हुआ कोई ना कोई सामान तो आपके पास होगा ही, चाहे उसके द्वारा दिया गया कोई गिफ्ट होगा, उसका कपड़ा है, रुमाल है, उसका कुछ भी उसका हो सकता है, उसके नाखून, बाल, कुछ भी आपके पास है, आप उसके साथ ही प्रयोग कर सकते हैं। कुछ भी नहीं है, कोई चीज़ नहीं है, उसका फ़ोटो है, फ़ोटो के साथ कर सकते हैं। फ़ोटो भी नहीं है तो स्वयं ही उसका ध्यान करते हुए या उसका फ़ोटो देखते हुए, ऑनलाइन अब तो फ़ोटो आपको आराम से मिल जाएगा, तो उसका फ़ोटो देखते हुए एक कागज़ पर उसका नाम लिखिए लाल पेन से और इसमें एक कपूर का छोटा सा टुकड़ा रखिए और उसे पुड़िया बना दीजिए, लपेट करके पुड़िया बना के अपनी ही पर्स में या अपनी अलमारी में, कपड़ों की अलमारी में कहीं भी छुपा के रख सकते हैं, जिसका प्रयोग आप ही करते हो। आपको ये करना चाहिए, आपकी लव लाइफ धीरे धीरे अच्छी हो जाएगी। जब कपूर वहाँ ख़त्म हो जाता है तो आपको नया कपूर उसमें रख देना है। प्रक्रिया यही रहेगी, प्रक्रिया यही रहेगी, मतलब उसका ध्यान करके बस कपूर रखना है, क्योंकि नाम आप एक बार लिख चुके हैं। और ये हमेशा करिए, ऐसा नहीं कि ये कब ख़त्म होगा। कब ख़त्म आप क्या चाहते हैं, प्यार कब ख़त्म हो, आप क्या चाहते हैं, पढ़ाई लिखाई कब ख़त्म हो जाए? नहीं चाहेंगे आप तो चाहेंगे उम्र भर जब तक है तब तक पढ़ाई लिखाई का अपना अस्तित्व बना रहे, जब तक हूँ तब तक प्यार बना रहे, जब तक हूँ तब तक हमारी लव लाइफ, मैरिड लाइफ अच्छी बनी रहे, यही चाहेंगे ना। तो इसलिए उपाय को भी इसी तरह से अगर आप कंटिन्यू करेंगे तो कुछ समस्या नहीं है। भूल गए कोई बात नहीं, आगे से शुरू कर दीजिए। जब भूल गए फिर से आगे से शुरू कर दीजिए, उसकी समस्या नहीं है। जीवन है, थोड़ा कभी भूल चूक होती रहती है, लेकिन करते रहेंगे तो लाभ भी होता रहेगा।
अगले उपाय की तरफ बढ़ते हैं, जिनको धन संबंधी बहुत समस्या, बहुत प्रयास कर रहे हैं लेकिन कहीं से धन आ नहीं रहा, अपना धन भी किसी को दे दिया वो भी फंस गया, वो भी नहीं आ रहा, कहीं काम किया है तनख्वाह नहीं आ रही, कोई कॉन्ट्रैक्ट लिया था वो फेल हो गया, पूरा नहीं हो रहा इसलिए पैसा नहीं आ रहा, कॉन्ट्रैक्ट पूरा करके दे दिया, धोखा मिल गया, पैसा नहीं आ रहा। यानी कई ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जहाँ पर आपका पैसा आपको मिल नहीं रहा, अटक जा रहा है। आपने किसी को पैसा दिया है, वो पैसे वापस नहीं कर रहा, बहुत बड़ी समस्या हो जाती है, आप अपने पैसे को ही नहीं पा सकते। तो ऐसी जगहों से निकलने के लिए भी कपूर का प्रयोग किया जा सकता है। सबसे पहले तो यदि आप मेहनत कर रहे हैं, कमाई करने का प्रयास कर रहे हैं और पैसा नहीं आ रहा, तब क्या करें? तब आप अपना जो धन स्थान बनाए हैं घर में, उस धन स्थान पर शुक्रवार के दिन एक छोटा सा टुकड़ा लीजिए कपूर का, माता लक्ष्मी का ध्यान करते हुए आप वहाँ पर कपूर के उस टुकड़े को रखिए और उनसे निवेदन कीजिए कि माँ अब आप यहाँ पर आइए, विराजिए और हमको सुख शांति समृद्धि दीजिए। माँ लक्ष्मी की कृपा भी आपको होने लग जाएगी। आप अपनी मेहनत जारी रखना, जो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं तो अपनी पढ़ाई जारी रखें, बस हो गया सबका काम। अब प्यार वाले जो जो पढ़ाई वाले हैं ये किस दिन उपाय करें? तो आप बुधवार के दिन उपाय कर सकते हैं, गुरुवार के दिन उपाय कर सकते हैं, शुक्रवार, सोमवार, इन दिनों में आपको उपाय करना चाहिए। इसके अलावा रविवार के दिन भी कपूर का उपाय आप कर सकते हैं, इससे पढ़ाई आपकी होगी। बहुत अजीब लगेगा लेकिन शनिवार के दिन भी पढ़ाई से जुड़ा हुआ उपाय किया जा सकता है। इसका सीधा अर्थ है यदि शनि प्रसन्न हुए तो आपकी पढ़ाई को वो स्थिरता प्रदान कर देंगे और उस पढ़ाई के बल पर आप अपने जीवन में कुछ बहुत बड़ा परिवर्तन ला देंगे, कुछ बहुत बड़ा कर जाएंगे। तो इसलिए शनिवार के दिन यदि आपने करा और आप गलत नहीं हो, आप गलतियां नहीं करते हो, अपने माँ बाप को धोखा नहीं दे रहे, तो फिर अवश्य ही आपको लाभ इसका मिलेगा और आप बहुत आगे जाएंगे। इसी प्रकार से अन्य जो बातें हैं वो भी शनिवार के दिन की जा सकती हैं, यदि आप सही हैं तो। यदि आप गलत हैं तो शनिवार के दिन प्रयोग करने से बचिएगा, फिर नहीं चल पाएगा, तब गलत हो जाएगा। अब किसी को पैसा दिए वापस नहीं आ रहा, इसके लिए क्या करें? इसके लिए तो आपको सोमवार के दिन, शुक्रवार के दिन या गुरुवार के दिन आपको कपूर लेना है। उस व्यक्ति का नाम जिसको आपने पैसा दिया है उसका नाम लिखें, वैसे ही जैसे प्रेमी के लिए प्रेमिका के लिए लिखा गया था ठीक उसी तरीके से उसका नाम लिखें और उसको आदेशित करें कि पैसा मेरा मुझे लाकर दे दो। और कपूर की वही पुड़िया बना के उसको भी आलमारी के नीचे रख दीजिए, किसी भी आलमारी के नीचे, आलमारी के अंदर भी नीचे वाले खाने में रख सकते हैं, आलमारी के बिल्कुल नीचे भी रख सकते हैं, ऐसे उसको रखना होगा। और कुछ दिनों में वो व्यक्ति आपको आपका पैसा लौटा देगा।
किसी का वशीकरण करना चाहते हैं, बहुत समय से रिश्ता खराब चल रहा है, तो भी ये उपाय कारगर है। आप तब भी कपूर से उसे आकर्षित कर सकते हैं। कपूर उसके साथ रखिए, आपका काम हो गया। इसके अतिरिक्त घर में यदि सुख शांति नहीं रहती है, घर में कुछ ना कुछ परेशानी हमेशा बनी रहती है, तो दो उपाय आप कर सकते हैं। एक उपाय कि आप जल में, सादा जल जो आप पीने के लिए प्रयोग करते हैं, ऐसे ही सादे जल में एक कटोरी में सादा जल रख लीजिए। कटोरी थोड़ी बड़ी रहेगी, तांबे की हो, स्टील की भी ले सकते हैं, वैसे स्टील ना हो तो ज़्यादा अच्छा है। कोई दूसरी धातु की लीजिए, तांबे की लीजिए, पीतल की लीजिए, ऐसी कोई कटोरी एक लीजिए, बल्कि कटोरा लीजिएगा बड़ा, उसमें पानी भर लें और उसमें कपूर का एक ढेला डाल दीजिए। अगर नहीं है जगह इतना रखने की तो आप सिर्फ कपूर रख दीजिए सूखा, उत्तर पूरब के कोने पर। उत्तर दिशा जल तत्व है, जल की है, तो उत्तर की दिशा में यदि जल आप भर कर रखते हैं तो उसका लाभ अवश्य होता है। तो इसलिए जल से जुड़ा हुआ जो उपाय है उसको उत्तर की दिशा में करें तो उसका लाभ मिल जाता है। अब आपकी कुंडली में भी देखना होगा कि वो चीज़ आपके लिए कितनी कारगर है, आपको कितना फ़ायदा करेगी, उसके अनुसार उसे करेंगे तो और भी अच्छा होगा। तो ये दो तरीके से आप अपने घर के अंदर जो गृह कलेश मचा हुआ उसके लिए कर सकते हैं। अपने घर में यदि रोग बहुत ज़्यादा फैल रहा है, लोग बहुत परेशान हो रहे हैं, तो उसके लिए भी कपूर का प्रयोग कर सकते हैं। उत्तर की दिशा में साफ सफाई कर लें। उत्तर की दिशा पूरे घर की, घर की उत्तर की दिशा को अच्छे से साफ सफाई कर दें और उसी उत्तर दिशा में कहीं पर भी मध्य में, उत्तर दिशा के, उत्तर दिशा ठीक मध्य में ही है, उसके बाद तो फिर एक तरफ पूरब की ओर जाने लगेगी, एक तरफ पश्चिम की ओर जाने लग जाएगी, तो पश्चिम या पूरब की तरफ नहीं जाना। उत्तर दिशा बिल्कुल मध्य में, यानी अपने घर के सेंटर से चलते हुए उत्तर दिशा में आखिरी दीवार तक जाइए और वहीं पर कपूर का एक ढेला किसी भी चीज़ में करके, कटोरी में करके, अलमारी के ऊपर या कहीं पर भी जहाँ रखा जा सके, स्टूल पे, कटोरी में करके रख दीजिए। आपके घर से निगेटिविटी दूर जाएगी और धीरे-धीरे जो लोग रोगी हैं, जिनको परेशानियां चल रही हैं, वो परेशानियां धीरे-धीरे करके दूर हो जाएंगी। नए रोग या भयानक रोग या बिगड़े हुए रोग नहीं आने, आने वाले हैं घर में। सामान्य सर्दी जुकाम तो किसी को भी होता रहता, होना चाहिए भी, तो वो सब चलेगा, लेकिन कुछ बड़ी परेशानी घर में कभी नहीं आएगी जिसके कारण पूरा घर डिस्टर्ब हो जाए, बहुत सारी परेशानी खड़ी हो जाती है कोई बीमारी आने से घर में, तो वो धीरे-धीरे दूर हो जाएगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।